भारती एटल फोकुस पे है भारती ने आपको याद होगा छोड़े टिंकरिंग की थी अपने कुछ स्कीम्स की उपर भारती एटल ने अपने टैरिफ स्कीम्स की उपर लेकिन अब खबर यह आ रही है कि वो पूरे देश भर में कर सकते हैं हमाई साथ सौमित स्टूडियो में उसके बारे में बात करने के लिए और अनलिस्स क्या बोल रहे है इस मूव से तो अगर आप देखेंगे तो एटल ने जो हायर मिनिमम रिचाज प्लान था अब वो पैन इंडिया बेसिस पे लांच कर दिया गया अब आपको याद होगा तो कर दिया है अब ये जो हायर मिनिममम रिचाज प्लान है वो 155 का है पहले ये करीब 99 से लेके 109 रूपीज पर था अब ए सारे जो प्लान से 99 से लेके 109 तक उन्होंने निकाल दिये है प्लान डिसकंटीनी Emily कर दिये है और अब सिर्फ 155 रूपीज का मिनिममम रिचाज प्लान होगा अब इसका मतलब क्या हुआ अगर आप देखेंगे तो जियो का जो सिर्फ सिम ओनली प्लान है वो 155 रूपीज से होता था 28 डेस के लिए और भारती डिल का जो प्लान था वो पहले 99 का होता था इस कारण क्या हो रहा था कि जियो के जो सब्सक्राइबर अडिशन हो रहे थे उसमें थोड़ा बहुत स्लोडाउन देखने मिल रहा था अब अगर पैन इंडिया बेसिस पे बड़ा टारिफाइक चीए तो अब चुकी उस लेवल पर पैरिटी हो चुका है अब आगे चलके बड़ा टारिफाइक आने की एक्सपेक्टेशन है अगर आप देखेंगे तो 2021 में जब बड़ा टारिफाइक आया था उसके पहले भी हमें एक similar kind of move दिखा था जुलाय में करीब उन्होंने 60% hike लिया था entry level plans पे और फिर November में जाके उन्होंने एक pan India basis पे 4G tariff hike लिया था करीब 20% का जिसके एक अच्छा खासा up move और revenue growth हमें सारे telecom companies में दिखी थी अब जो current plan हुआ है इसके कारण जो आर्पू growth होगा उसे 3% का expected है और जो revenue accretion होगा भारते टल के लिए उसे 2% के आसपास हो सकता है बट जो bigger picture story यहां पर यह है कि अब चुकिए entry level plans at par हो चुके है आगे चलके बड़ा टारिफाइग आने की expectations analyst को तो ध्यान में रखे गए बिल्कुल और भाव बहुत conducive हो गया है छे मेने ग्राफ लेकिया यह आट सो सीवल नीचे 730 उसके बाद घट नहीं रहा है बजार में काफी fall आने के बावजूद भी बहू 730 वाला जोन विजिट करने का लग तो नहीं पर भारती जिससाब से न्यूज आ रही है जी हाँ भारती एटल की अगर बात करें तो भारती एटल में आप जितने भी concourse सुनो मैनेजमेंट की कमेंटरी होती है कि उनको इनका जो आत्मूरों तीन सो तक कर ले जाने का लच्छ है आने वाले सालों में तीन से चार सालों के कर रहे हैं मिनिमम प्राइंट को अब्डेड कर रहे हैं वह बहुत ही एक्सपेक्टेट था और जो जिसके वज़ा से इंच की आर्पीव में डेफिनेटली कापी अची इंप्रूब्मेंट आएगी हो मुझे लगता है कि 200 का मार्क यह बहुत जल्दी अचीव कर सकता है और 5G रोलार जो दिसम्बर क्वार्टर के एंड तक 11 परसेंट पहुच गया था उसमें कापी तेजी आई है इन रिसेंट हफ्तों में देखें तो उसका भी एक आपका असर मिलेगा दूसरा चीज़े कंपनी कापी एगरेसिवली जो हाई वैल्यू सेगमेंट होते हैं जो 300 से 400 सेगमेंट होते हैं जहां पर आपको माधिन सचे बनते हैं उसमें भी काफी कोकस कर रहा है इन एडिशन तो टेरिफाइक तो मुझे लगता है इन सब को अगर में मिला करके देखू तो अर्निंस काफी बहतर निकल के आएगा आने वाले क्वार्टर में और डिपनेटली जि टेकनिकल लज़र भी ले लेते हैं कुछ क्या आप मिल लवल्स पर खरीदेंगे भार्टी को अक्यूमिलेट कर सकते हैं जैसा थोड़े दर पहले अजय बता रहे थे हैं और राइटली की इनो जो स्टॉक ने 730, 740 के लोस बनाए थे इतने बीक मार्केट में वो लोस टेस् लेकिन 755, 760 के जो इसके support zones है उनको रिस्पेक करके चल रहा है तो मेरे साब से this is a good time to accumulate अग्रेसिव बाइन में इसलिए नहीं कहा रहा हूं कि अगर हम देखें थोड़े समय से तो stock के लोवर हाई पाटन बना रहा है एक attempt हुआ था breakout का बट हो सकते है market के चलते ही वो attempt जो ह पर support देख रहा है this is a good entry point आप इसको accumulate करना यहां पर विल्कुल शुरू कर सकते हैं अगर stocks इनको respect करके यहां से की rebound देता है तो बहुत ही जल्द आप stock pack 790 के levels देखेंगे as the first target और दूसरा target है मेरे लिए 820 का निकल के आ रहा है so definitely this is a good time to start accumulating भारती